आप सभी को पता ही है कि मैंने जो है कल या फिर परसों एक वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया था कि नए तरीके से दाखिल खारिज के लिए आप किस तरह से आवेदन करेंगे। तो उस वीडियो में मैंने डिस्कशन किया था कि जहां पे जमाबंदी ऐड करने का बटन है वहां पे जो है प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, लेकिन अभी जो है प्रॉब्लम यहाँ पे सॉर्ट आउट हो गया है। इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि आपको जो है स्टेप बाय स्टेप किस तरह से दाखिल खर्च का जो आवेदन है वो भरना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, जमाबंदी को कैसे ऐड करने हैं और किन किन बातों का ध्यान देना है, क्योंकि ये जो है पूरी तरह से नया प्रक्रिया है और कहीं ना कहीं जो है पूरी जानकारी आपके पास होनी चाहिए दाखिल खारिज के लिए अगर आप यहाँ पे आवेदन करना चाहते हैं। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। हर एक अपडेट के लिए अभी तक आपने टेलीग्राम व्हाट्सअप चैनल से ज्वाइन नहीं किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
ये सबसे पहले आपको जो है बिहार भूमि जानकारी यहाँ पे सर्च करना है। तो फर्स्ट में इनका जो पोर्टल है ना आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ से इसको ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पे देखेंगे तो ऑनलाइन जो है दाखिल खारिज आवेदन करे का बटन मिलेगा, जिस पे आपको क्लिक करना है। अगर आपने पूर्व में यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो आपको जो है दोबारा यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है। अपना मोबाइल नंबर कैप्चा कोड डालकर आप सीधे यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन जिन्होंने अभी तक अपना रजिस्ट्रेशन यहाँ पे नहीं किया हुआ है तो यहाँ पे एक आपको ऑप्शन मिलता है रजिस्ट्रेशन, ठीक है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी अपना जानकारी होता है वो डालकर यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आप एक साइबर कैफे वाले हैं, लोगों का जो है फॉर्म भरते हैं, तो आप अपने जो जानकारी है उसको डालकर यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और मल्टीपल लोगों का जो अप्लाई है कर सकते हैं। लेकिन इसमें समस्या ये आती है कि एक दिन में जो है एक ही दाखिल खारिज के लिए आप यहाँ पे आवेदन करेंगे। तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो है सीधे आपको लॉगिन करना होता है। तो हमेशा जो है सिटीजन वाला पे ही टिक रहने दीजिएगा, ऑपरेटर जो है विभाग के लिए होता है। यहाँ पे आपने जो भी मोबाइल नंबर दिया था रजिस्ट्रेशन करते समय उस नंबर को डालेंगे, कैप्चा को फिल करेंगे, साइन इन के बटन पे क्लिक करेंगे, आपके नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालेंगे, कंफर्म के बटन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन हो जाने के बाद फिर से जो है आपको ऑनलाइन दाखिल खारिज आवेदन करे के बटन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपने जो भी रजिस्ट्रेशन करते समय जानकारी दिया हुआ है वो जानकारी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। नीचे आने के बाद यहाँ पे सबसे पहले जो है जिला का सिलेक्शन करना है, फिर यहाँ पे जो भी आपका अंचल है उसका सिलेक्शन आपको कर लेना है और नया दाखिल खारिज आवेदन करे का जो बटन है ना इस पर आपको क्लिक कर देना। तो सबसे पहले जो है एप्लीकेंट का जो डिटेल्स है वो आपको डालना है। अपना रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं उसका प्रकार बताएंगे कि आप स्वयं जो है अपना फॉर्म भर रहे हैं तो स्वयं कर सकते हैं। अगर आप मान लीजिए साइबर कैफे वाले हैं, खुद का अपना नाम से यूजर आईडी पासवर्ड क्रिएट किए हुए हैं और किसी और का भर रहे हैं तो आपको जो है आवेदक कोई सेवा प्रदाता का जो बटन है ना इसको ही सिलेक्ट करना है। बाकी अगर कोई तृतीय पक्ष है, जैसे कि मान लीजिए अपने रिश्तेदार या फिर किसी दोस्त का आप अप्लाई कर रहे हैं तो इसका सिलेक्शन कर सकते हैं। मैं स्वयं कर रहा हूं तो यहाँ पे स्वयं का चयन करूंगा। अब यहाँ पे स्वयं का चयन करेंगे तो यहाँ पे आवेदक का जो नाम है ना वही ले लिया जाएगा जो अपने रजिस्ट्रेशन करते समय दिया था। लेकिन अगर आप सेवा प्रदाता करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है नाम डालने का ऑप्शन आएगा। तो अपने हिसाब से जो भी आवेदक का नाम है जो कि उसके डीड पे आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखेंगे लेख्यधारी का जो है नाम आपको देखने को मिलता है। तो इसमें से मान लीजिए अगर दो पर्सन है तो आप जो है एक ही पर्सन का नाम लिख सकते हैं या फिर चाहे तो दोनों का भी नाम लिख सकते हैं, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। हालांकि एक ही जो फर्स्ट वाला नाम है वही आपको लिखनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे उसका नाम लिखना है। फिर यहाँ पे आवेदक के पिता या फिर पति का जो नाम है ना, यहाँ पे आपको मेंशन करना है और बताना है कि जो भी आपने नाम यहाँ पे लिखा हुआ है ना, वो आवेदक के साथ क्या रिलेशनशिप रखते हैं। फादर है तो फादर, हस्बैंड है तो हस्बैंड, या फिर कोई ऑथोराइज रिप्रेजेंटेटिव है तो भी आप बता सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दाखिल खारिज के जो है आवेदन का प्रकार आपको बताना होगा कि आप क्यों करना चाह रहे हैं। तो मैंने जो है जमीन खरीदा हुआ है तो ये जो है सेल परचेज में जाता है, का एक्सचेंज हो सकता है, गिफ्ट हो सकता है, पार्टीशन हो सकता है। तो देख लीजिएगा कोई जमीन रजिस्ट्री करवाया हुआ है तो जो है सेल परचेज में ही जाता है, तो इसका सिलेक्शन करेंगे। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी भी आप डाल सकते हैं, जो कि वर्तमान पता है और साथ ही साथ यहाँ पे अस्थायी पता है, दोनों को फिलअप करेंगे। अगर सेम है तो यहाँ पे टिक करेंगे तो दोनों सेम हो जाएगा। फिर यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे आपको क्लिक करनी है। अब यहाँ पे आपको जो है प्लॉट की इन्फॉर्मेशन भरनी होती है। तो यहाँ पे सबसे पहले प्लॉट का जो भी मौजा है ना, उसका सिलेक्शन कर लेना है और यहाँ पे जो भी हल्का पड़ता है उस हल्के का जो सिलेक्शन है आपको यहाँ पे कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे प्लॉट की इन्फॉर्मेशन आपको भरनी है कि आपका जो है खाता नंबर क्या है, जो कि आपका जो भी रजिस्ट्री डीड होगा ना उस पर आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आपके पास जो है इस तरह से रजिस्ट्री डीड होगा तो यहाँ पे देखेंगे तो खाता नंबर, खेसरा नंबर, रकबा भी आपको डिसमिल में यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और बाकी यहाँ पे देखेंगे तो जो भी चौहद्दी है वो भी आपको देखने को मिल जाता है। तो फिलहाल यहाँ पे खाता नंबर, प्लॉट नंबर पूछा जा रहा है, इसको खेसरा नंबर भी बोला जाता है, वो आपको डालना होगा। फिर यहाँ पे आपका जो भी एकड़ और डिसमिल में ज़मीन हो रही है उसकी जानकारी आप बताएंगे। आप देखेंगे तो यहाँ पे जो है डिसमिल में बता दिया जाता है कि आपका जो है कितना डिसमिल ज़मीन है। तो सीधे आप चाहें तो यही वाला जो है टाइप कर सकते हैं, या फिर मान लीजिए आपके डीड में नहीं है तो अलग अलग जो है प्रमंडल का जो है अलग अलग कैलकुलेशन का तरीका होता है, तो आप अपने कर्मचारी या फिर कोई जानकार व्यक्ति से पता करेंगे। कि हम सारण प्रमंडल की बात करें तो इसमें क्या होता है कि अगर आपका ज़मीन एक काठा है, ठीक है, तो उसका वैल्यू होता है डिसमिल में थ्री पॉइंट, ठीक है, सेवन वन नाइन डिसमिल, यानी कि एक काठा में इतना जो है डेसिमल ज़मीन होता है। तो आप देख लीजिएगा सारण प्रमंडल के अंतर्गत यानी गोपालगंज, सिवान और सारण यानी कि छपरा के अंतर्गत आते हैं, तो ये वाला जो है कैलकुलेशन इस्तेमाल कर सकते हैं। नहीं तो आप अपने प्रमंडल के अनुसार आपके आसपास में कोई कर्मचारी या फिर ज़मीन से नॉलेज रखने वाला व्यक्ति होगा तो उससे भी आप बात करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपना जो भी डिसमिल में ज़मीन है उसको टाइप करना है। फिर यहाँ पे जो भी चौहद्दी है, जैसे कि उत्तर में कौन है, पूर्व में कौन है, पश्चिम में कौन है, दक्षिण में कौन है, उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जो भी आपका रजिस्ट्री डीड है इस पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके हिसाब से ही आपको यहाँ पे भरनी है। अब यहाँ पे आपको जो है वो जवाबबंदी ऐड करना है जिसमें से आपने जमीन को रजिस्ट्री करवाया हुआ है। तो उसके लिए आपको जो है क्लिक here के बटन पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले जो प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे कि क्या विक्रेता स्वयं जवाबंदीदार है, यानी कि जिनसे भी आपने जमीन का रजिस्ट्री करवाया हुआ है, अगर जवाबंदी उसके नाम से है तो सीधे आपको यहाँ पे यस करना है, और उसकी जो भी कंप्यूटराइज जमाबंदी नंबर है उसको डालकर यहाँ पे उसका जो जमाबंदी है आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। लेकिन दिक्कत कब आता है, जब वो स्वयं जमाबंदीदार नहीं होता है तो उस कंडीशन में आपको नो करना होता है। नो करेंगे तो पूछेगा कि क्या जो भूमि है उसमें एक से अधिक अगर हिस्सेदार हैं तो आपको यहाँ पे यस करना होगा, नहीं है तो नो करेंगे। नो करेंगे तो यहाँ पे पूछेगा कि क्या आपने विक्रय पत्र, जीवित जमाबंदीदार का सहमति पत्र उसमें अटैच किया हुआ है। अगर नो करेंगे तो आप दाखिल खारिज के लिए आवेदन नहीं करेंगे। तो इसको जो है यहाँ पे यस ही आपको करना है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो कंप्यूटराइज जो है जमाबंदी संख्या यहाँ पे आपको डालने का ऑप्शन आएगा, जिसको डालकर आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अभी बताएंगे कैसे ऐड करना है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि मान लीजिए एक से अधिक हिस्सेदार हैं, आप यहाँ पे यस करेंगे तो पूछेगा क्या भूमि आपका संयुक्त खाते की है, अगर ज्वाइंट है तो यहाँ पे बता सकते हैं, नहीं है तो नो करेंगे, अपने हिसाब से देख लेंगे। कृपया हिस्सेदार का नाम दर्ज करें। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो भी ज़मीन आपने रजिस्ट्री करवाया हुआ है उसमें जितने भी हिस्सेदार हैं उन सभी का जो है नाम यहाँ पे आपको डालना होगा। जैसे कि उनका नाम क्या है, गार्जियन का नाम क्या है, रिलेशन क्या है, कास्ट क्या है, पुरुष है कि मेल फीमेल है। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर, एड्रेस डालना होगा और यहाँ पे ऐड करना होगा। अगर एक से अधिक हिस्सेदार हैं तो उनकी भी जानकारी आप यहाँ पे ऐड न्यू रो के बटन पर क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कहेगा कि क्या आपने विक्रय पत्र सभी खातेदारों का सहमति पत्र संलग्न किया हुआ है, तो यहाँ पे आपको यस ही करना है। नो करेंगे तो फिर यहाँ पे आगे जो है दाखिल खारिज के लिए आवेदन आप नहीं कर पाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे यस कर देता हूँ। अब यहाँ पे आपको जो है कंप्यूटराइज जमाबंदी संख्या या फिर आपको भाग पीड़ित संख्या पता है तो उसकी जानकारी भर के जो है जमाबंदी को ऐड कर सकते हैं। तो इसको पता करने के लिए आप चाहें तो यहाँ भी क्लिक कर सकते हैं या फिर आप बिहार भूमि के ऑफिशियल पोर्टल पे आएंगे, यहाँ पे जो है जमाबंदी पंजी देखे का बटन मिलेगा जिस पे क्लिक करेंगे। अपना जो भी जिला है उसका सिलेक्शन करेंगे, फिर यहाँ पे प्रखंड का करेंगे और प्रोसीड करेंगे, फिर मौजा का सिलेक्शन कर लेंगे। उसके बाद जमीन जो है किससे सर्च करना चाहते हैं उसकी जानकारी यहाँ पे टिक करेंगे, जानकारी डालेंगे, को फिल करेंगे, सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आपके सामने जो है जमाबंदी पंजी यहाँ पे खुल जाएगा। अब यहाँ पे जो भी जमाबंदी में से आपने जमीन को रजिस्ट्री करवाया हुआ है उनकी जानकारी यहाँ पे आपको देखना होगा कि उनका नाम हो, खाता कैसा नंबर और जमाबंदी नंबर सब वेरीफाई कर लेंगे। आपको लगता है कि मेरा ये वाला है तो यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है कंप्यूटराइज जमाबंदी संख्या देखने को मिलेगा। इसको यहाँ से आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ पे आपको टिक करना है कि मुझे जो है कंप्यूटराइज जमाबंदी संख्या से जमाबंदी को ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही यहाँ पे टिक करेंगे तो यहाँ पे कंप्यूटराइज जमाबंदी नंबर जो है डालने का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे डालना है और आपको जो है सर्च के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपने जमाबंदी की जानकारी यहाँ पे डाला हुआ है उससे रिलेवेंट जो है सभी जानकारी यहाँ पे खुल के आ जाएगा कि उनका नाम क्या है, खाता नंबर, जो भी उनका भाग वर्तमान पीड़ित संख्या है वो आपको देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पे जमाबंदी संख्या देखने को मिलेगा। आपको लगता है कि इसी ज़मीन में से आपने जो है रजिस्ट्री करवाया हुआ है तो ही आपको यहाँ पे यस करना है, नहीं तो आपको अपने जानकारी जो है सही से डालना है।
तो मैंने जो भी जानकारी डाला हुआ है ना, इसमें खाता नंबर भी दर्ज है, जवाबंदी नंबर भी दर्ज है, कितना रकबा ज़मीन है ये भी दर्ज है, उनका नाम भी दर्ज है, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन हो सकता है कि आपके कंडीशन में खाता नंबर ना हो, जवाबंदी में ना चढ़ा हो, या फिर खेसरा नंबर ना चढ़ा हो, या फिर नाम ना चढ़ा हो, तो उस कंडीशन में जो है दाखिल खर्च के लिए आप आवेदन यहाँ पे नहीं कर पाएंगे। उसके लिए जो है सबसे पहले जवाबंदी को जो भी ज़मीन आपने खरीदा हुआ है ना, उनके जवाबंदी को जो है परिमार्जन के माध्यम से अपडेट करवाना होगा, उसके बाद ही आप दाखिल खारिज के लिए आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं जो भी यहाँ पे जानकारी डाला हूँ जानकारी सही है, मुझे यहाँ पे यस करना है। अब यस करेंगे तो यहाँ पे अब जो है आपको सेव एंड नेक्स्ट का एक बटन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है। इस तरह से आपका जो ज़मीन की जानकारी है यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। अब इसको क्या करना है कि यहाँ से क्लोज कर देना है। अब यहाँ पे मान लीजिए जो भी आप प्लॉट की जानकारी दिए हुए हैं, तो कई बार क्या होता है कि रजिस्ट्री करवाते समय दो प्लॉट तीन प्लॉट जो है एक ही साथ में रजिस्ट्री होता है। तो अगर आपका कंडीशन है कि दो प्लॉट आपने तीन प्लॉट जो है एक ही साथ रजिस्ट्री करवाया हुआ है, तो उन सभी प्लॉट को जो है एड न्यू रो के बटन पर क्लिक करके यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आपने जो भी ज़मीन लिखवाया होगा उसमें जितने भी अलग अलग प्लॉट आपने लिखवाया होगा उसकी जानकारी यहाँ पे दी जाती है। अगर आपका सिंगल प्लॉट है तो बस यहाँ पे सिंगल ही ऐड करना है और उसके बाद क्या करना है कि सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको जो है बायर का डिटेल्स यहाँ पे डालना है, यानी कि जो भी ज़मीन को खरीदा हुआ है, तो यहाँ पे टाइप में जो है आपको रैयत ही सिलेक्ट करना है। यहाँ पे जो भी ज़मीन बाई किया हुआ है उसका नेम क्या है वो रजिस्ट्री डीड पे आपको देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पे उसके गार्जियन का नेम क्या है, उस गार्जियन के साथ उसका रिलेशनशिप क्या है, तो यहाँ पे बता देंगे कि जो भी आप यहाँ पे गार्जियन का नाम दे रहे हैं उसके साथ क्या रिलेशनशिप है। फिर उसका कास्ट क्या है, जेंडर क्या है, मोबाइल नंबर, एड्रेस और यहाँ पे आधार नंबर आपको देनी होगी, ठीक है। जो कि सभी जानकारी आप देखेंगे तो आपका जो भी रजिस्ट्री डीड होगा ना उस पर यहाँ पे मेंशन कर दिया जाता है। नाम भी मेंशन रहेगा, उम्र भी मेंशन रहेगा, आपका जो आधार नंबर है, मोबाइल नंबर है, वो सब यहाँ पे दर्ज की जाती है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग ही आपको जानकारी यहाँ पे भरनी होगी। अब यहाँ पे मान लीजिए एक से अधिक लोग जो है मिलकर ज़मीन को खरीदे हुए हैं, जैसे कि मान लीजिए दो लोग तीन लोग जो है मिलकर ज़मीन खरीदे हुए हैं, तो उन सभी का जानकारी जो है यहाँ पे एड न्यू रो के बटन पर क्लिक करके आप यहाँ पे ऐड कर देंगे, ठीक है। बट मेरे कंडीशन में एक ही व्यक्ति खरीदा हुआ है तो एक व्यक्ति का हम नाम डालेंगे और यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है सेलर का डिटेल्स डालना है, जो भी ज़मीन बेचा हुआ है उसका नाम क्या है, उसके गार्जियन का नाम क्या है, रिलेशन गार्जियन के साथ क्या है, कास्ट क्या है, जेंडर क्या है, मोबाइल नंबर, एड्रेस और आधार नंबर उसका यहाँ पे डालना है। ध्यान रखिएगा अगर एक से अधिक लोग जो है मिलकर यहाँ पे ज़मीन को जो है सेल किए हुए हैं तो उनकी जानकारी जो है एड न्यू रो के बटन पर क्लिक करके आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो अपना जो भी डीड होगा उसके हिसाब से इसको भरिएगा और भरने के बाद सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है दो डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करना है और अन्य आपके पास कोई डॉक्यूमेंट होगा तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, हालांकि ये मैंडेटरी नहीं है, आप चाहें तो इसको छोड़ सकते हैं, लेकिन इसमें जो दो डॉक्यूमेंट ये दिया गया है ना, इसको आपको अपलोड करना ज़रूरी है। इसमें सबसे जो पहला आपका डॉक्यूमेंट होने वाला है रजिस्टर यहाँ पे डीड होने वाला है। तो बेसिकली ये आपका डीड होता है, इसको ही स्कैन करके आपको अपलोड करना है और इसके ही अकॉर्डिंग आपको जानकारी को भरना है। तो सबसे पहले यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर मांगा जा रहा है, तो आप अपने रजिस्ट्री डीड पे देखेंगे तो यहाँ पे जो है बुक नंबर या फिर डीड नंबर यहाँ पे रहता है, डीड नंबर बोला जाता है। जो डीड नंबर के सामने चार अंकों का जो नंबर है ना, यही आपका डॉक्यूमेंट नंबर होगा, तो इसमें इसको डाल दीजिएगा। फिर यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट का डेट पूछेगा, तो अपना जो भी रजिस्ट्री डीड है उसको देखेंगे तो जिस भी डेट को आपका रजिस्ट्री हुआ होगा उसकी यहाँ पे डेट मेंशन होगा, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं यही वाला जो है डेट आपको यहाँ पे डालना है। अगर आप डीड की तिथि से नब्बे दिनों के बाद दाखिल खारिज के लिए आवेदन कर रहे हैं तो यहाँ पे अपना जानकारी लिखेंगे कि आखिर आपने इतना डिले क्यों किया हुआ है, लेकिन नब्बे दिनों के भीतर कर रहे हैं तो यहाँ पे कुछ भी आपको नहीं लिखना है, छोड़ देना है। बाकी यहाँ पे अपना जो भी रजिस्ट्री कार्यालय है उसका आपको सिलेक्शन करना होगा। तो बेसिकली ये आपके रजिस्ट्री डीड पे ही मिल जाता है। देख सकते हैं कि यहाँ पे कार्यालय के बाद जो है जो भी रजिस्ट्री कार्यालय का नाम लिखा होगा यही कार्यालय जो है आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे जो भी आपका रजिस्ट्री डीड है ना, इसको स्कैन करके यहाँ पे 500 के बी से जो है कम इसका जो साइज है उसको बनाकर पीडीएफ ही में आपको अपलोड करना होता है। तो बनाने के लिए सबसे पहले आपने जो भी जेपीजी में स्कैन किया हुआ है उसको जो है सबसे पहले आपको पीडीएफ ही में यहाँ पे कन्वर्ट करना होगा। तो उसके लिए जेपीजी पीडीएफ ही कन्वर्टर आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो फर्स्ट में ये वाला वेबसाइट देखने को मिलेगा, जिसको यहाँ से ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पे जो भी जेपीजी फाइल है ना उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि रजिस्ट्री डीड में जो है मल्टीपल पेज होते हैं, तो जितने भी पेज आपने सेलेक्ट किया हुआ है उन सभी पेजेस को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने जो है सभी पेज को सिलेक्ट कर लिया हुआ है। अब यहाँ पे कन्वर्ट टू पीडीएफ के बटन पे आपको क्लिक करना है। आपका पीडीएफ यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है कि लगभग जो है छः सौ बहत्तर के बी में जो है डाउनलोड हुआ है और हमें जो है पाँच सौ के बी में ही अपलोड करना है। तो इसको जो है कंप्रेस करना होगा। इसके लिए आपको जो है फिर से कंप्यूटर के ब्राउज़र में पीडीएफ टू ऑनलाइन कंप्रेसर आपको सर्च करना होगा। तो आपके सामने ये वाला वेबसाइट आएगा, इसको यहाँ से ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो भी अपना पीडीएफ ही है जो कि अभी आपने जेपीजी से पीडीएफ में कन्वर्ट किया हुआ है उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो इस तरह से आपका जो फाइल है यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप अपने हिसाब से देख लेंगे, दो सौ डी पी आई में, डेढ़ सौ डी पी आई में या ढाई सौ डी पी आई में करके, मतलब पाँच सौ से जो है कम आपका जो फाइल साइज है यहाँ पे कर लीजिएगा। जैसे कि मान लीजिए मैं दो सौ डी पी आई में यहाँ पे कर रहा हूँ या फिर मैं डेढ़ सौ ही कर देता हूँ, जो कि मीडियम हो जाएगा, दो सौ ही सही रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है कन्वर्ट के बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखेंगे लगभग जो है यहाँ पे डाउन हो चुका है।
और आपका जो फाइल साइज़ है बहुत ज़्यादा यहाँ पे कंप्रेस कर दिया गया है। तो यहाँ पे आएंगे, आपको चूज फाइल के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पे इसको चूज कर लेना है। यहाँ पे देखेंगे दूसरा जो आपका डॉक्यूमेंट है ना वो दर के वाला है। अब इसके बारे में काफ़ी सारे लोग नहीं जानते हैं, तो आपको बता दें कि दर के वाला का मतलब ये होता है कि जिनसे आपने ज़मीन का रजिस्ट्री करवाया हुआ है उनके पास भी एक डीड होता है। आप सभी को पता ही होता है कि जिस तरह से आप ज़मीन खरीद रहे हैं तो आपके पास जो एक डीड बन रहा है, उस तरह से वो भी ज़मीन खरीदे होंगे या फिर उनका खुद का ज़मीन होगा, तो दर के वाला डीड होगा, नहीं तो उनके पास किसी ना किसी तरह का ज़मीन का जो पेपर होता है, केवाला होता है, उनके पास होगा। तो वाला जो है केवाला की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे डालनी है कि उसका जो है डॉक्यूमेंट नंबर क्या है, और उसका डेट बताएंगे और फिर यहाँ पे कहाँ से इशू हुआ है उसकी जानकारी बताएंगे और उसको यहाँ पे अपलोड भी करना है और ये जो है देना यहाँ पे मैंडेटरी है। अब 99% लोग ऐसे हैं जो कि ज़मीन जिससे रजिस्ट्री करवाते हैं उसके पास केवाला या फिर जो भी उसका डीड होता है वो नहीं होता है। वैसे जो भी लोग हैं यहाँ पे क्या भरेंगे, तो इसको लेकर हमने जो है आरओ से बात किया। हमारे संपर्क में आरओ भी हैं, सीओ भी हैं, तो सीओ से तो बात नहीं हो पाया लेकिन आरओ से बात हुआ। आरओ ने बताया कि देखिए अभी जो है नया अपडेट आया हुआ है और इसमें मैक्सिमम सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास जो है दर के वाला नहीं होगा, जो ज़मीन बेचा हुआ है। तो उस कंडीशन में यहाँ पे क्या भरना है अभी इसको लेकर कोई हमारे पास भी नोटिस नहीं है। तो अगर आपके पास उनका दर के वाला है तो मांग लीजिएगा, डाल के फॉर्म को भर लीजिएगा, नहीं है तो आपको जो है वेट करना है। इसको लेकर जैसे ही अपडेट आएगा हम आपको अपडेट करवा देंगे। बाकी आप चाहें तो अपने जो भी अंचल अधिकारी हैं, आपके कर्मचारी हैं, उनसे एक बार बात कर लीजिएगा कि यहाँ पे हमें क्या डालना है, मेरे पास दर के वाला नहीं है। वो आपको जो सजेशन करेंगे उनके हिसाब से भी यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अन्य कोई आपके पास डॉक्यूमेंट है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, हालांकि ये देना मैंडेटरी नहीं है, इसको छोड़ भी सकते हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि मेरे पास कोई डॉक्यूमेंट है तो आप यहाँ पे उसको दे सकते हैं, ठीक है। ये भी आपका पाँच सौ के बी में ही रहेगा, लेकिन मैंडेटरी नहीं है तो छोड़ दीजिएगा। ये दो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है और आपको जो है सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखेंगे हमने जो है डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड कर दिया हुआ है, जैसे कि जो भी डीड है उसको भी हमने अपलोड कर दिया हुआ है और दर के वालों को भी यहाँ पे अपलोड कर दिया हुआ है, क्योंकि दोनों जो है अपडेट करना और अपलोड करना मैंडेटरी है। अगर आप नहीं करते हैं तो फिर आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किया हुआ है इसको व्यू भी कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे व्यू करके देख लीजिएगा कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया हुआ है वो सही है कि नहीं है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे जैसे आपने क्लिक किया तो ये आपके सामने जो है डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया। अब यहाँ पे आपको जो है मोबाइल नंबर का वेरिफिकेशन करना है, तो इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे जो भी बायर है ना उनका मोबाइल नंबर आपको वेरीफाई करना होगा।
यहाँ पे जो है आपको मोबाइल नंबर भी देखने को मिल रहा होगा। तो गेट ओटीपी के बटन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो भी बायर है ना उनके नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी डालकर यहाँ पे कंफर्म के बटन पर क्लिक करेंगे। इस तरह से देखेंगे आपका जो ओटीपी है यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको जो है प्रीव्यू करना है, जो भी आपने जानकारी फिलअप किया हुआ है, और उसके बाद यहाँ पे आपको जो है सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। तो आपका जो फॉर्म है ना सबमिट हो जाता है। फॉर्म को सबमिट करने के बाद कभी भी आप अपने एप्लीकेशन का जो स्टेटस है चेक करना चाहते हैं तो दाखिल खारिज आवेदन स्थिति देखे के बटन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे अपना जो है जिला का सिलेक्शन करेंगे, यहाँ पे अंचल का सिलेक्शन करेंगे, बीत वर्ष में अपना जो है दाखिल खारिज के लिए आवेदन किए हुए हैं उसका सिलेक्शन करेंगे, प्रोसीड करेंगे। जैसे कि दाखिल खारिज के लिए आवेदन करेंगे तो एप्लीकेशन को आप सबमिट करेंगे तो आपको जो है केस नंबर मिलता है, तो उससे खोज सकते हैं, नहीं तो ज़मीन का जो डीड नंबर है उससे भी खोज सकते हैं, और नहीं तो मौजा की समझ जो जानकारी होता है उससे भी आप यहाँ पे खोज सकते हैं। तो आपके पास जो भी इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि मान लीजिए केस नंबर नहीं है तो मौजा के हिसाब से अपना जो भी मौजा है उसका सिलेक्शन यहाँ पे कर लीजिएगा, ठीक है। इसके माध्यम से भी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, या फिर चाहें तो प्लॉट नंबर से भी आप यहाँ पे खोज सकते हैं। तो आपके पास पास कई सारे ऑप्शन है कि मान लीजिए आपने दाखिल खारिज के लिए आवेदन किया, केस नंबर आपके पास नहीं है, तो यहाँ पे प्लॉट नंबर या फिर डीड नंबर आपके पास होगा उससे आप सर्च कर लीजिएगा, नहीं तो यहाँ पे मौजा के हिसाब से आप यहाँ पे सर्च करेंगे। तो यहाँ पे सुरक्षा कोड को डालेंगे, सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है पेंडिंग एट कर्मचारी आपको देखने को मिलेगा, जिस पे क्लिक करेंगे तो इसको जो है पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी जो है आपका जो दाखिल खर्च का स्थिति है यहाँ पे पेंडिंग है। पेंडिंग क्यों है? क्योंकि जो है यहाँ पे कर्मचारी के लिए जो है इसको भेजा गया है। फिर यहाँ पे जो है इसको आर ओ सी ओ देखेंगे, उसके बाद यहाँ पे फिर अप्रूव होगा, तब जाकर यहाँ पे करेक्शन स्लिप जनरेट होगा, जिसके बाद आपका दाखिल खर्च कंप्लीट हो जाएगा। विषय में दाखिल खर्च के लिए आवेदन करते हैं और उसमें किसी प्रकार की करेक्शन की आवश्यकता लगती है तो आपको जो है यहाँ पे फिर से आना होगा, ऑनलाइन दाखिल खर्च के बटन पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे ज़िला का नाम आपको सिलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पे देखेंगे ज़िला का नाम मिलेगा। फिर यहाँ पे अपना अंचल का सिलेक्शन करेंगे और उसके बाद यहाँ पे ड्राफ्ट किए गए दाखिल खर्च देखे का बटन मिलेगा, जिस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे जितना भी अपने फॉर्म को फिलअप किया हुआ है ना वो सभी का जो है यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें एक एडिट का ऑप्शन मिलेगा पेंसिल वाला, इस पर क्लिक करके जहाँ भी आप एडिट करना चाहते हैं तो एडिट भी यहाँ पे कर सकते हैं।
तो जैसे कि आपने देखा है कि मैंने जो है पूरी जानकारी आपके साथ साझा किया हुआ है किस तरह से जो है फॉर्म को भरना है। फॉर्म को भरने के बाद ध्यान रखिएगा कि इसका जो है प्रॉपर वेरिफिकेशन होता है। वेरिफिकेशन होने में जो है समय लगता है और वेरिफिकेशन होते समय किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम होगा तो फिर जो है जहाँ से भी आपने आवेदन किया हुआ है उनके जो डैशबोर्ड होता है ना वहाँ पे इसको वापस कर दिया जाएगा। फिर आपको जो है इसमें जो भी त्रुटि होगा उसको सुधार करके फिर जो है अंचल अधिकारी के पास इसको सबमिट करना होगा ऑनलाइन ही, उसके बाद ही आपका जो दाखिल खर्च है हो पाएगा। इसलिए जो है सही से करेक्शन करके सही से अपना जानकारी जो है भरना है, किसी प्रकार की कोई भी गलती नहीं करना है। बाकी दर के वाला जो प्रॉब्लम है ना उसको हम बहुत जल्द सॉर्ट आउट कर देंगे, क्योंकि मैंने इससे रिगार्डिंग जो है सीओ से और आरओ से बात करने की कोशिश किया तो केवल जो है आरओ से बात हुआ, तो उन्होंने लेकर जो है इसको कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दिया, उन्होंने वेट करने के लिए बोला। जैसे उनके तरफ से कोई अपडेट आता है या फिर विभाग के द्वारा कोई अपडेट आता है आपको जो है अपडेट करवा देंगे। बाकी आपके पास दर के वाला है तो उसको लगाकर आप फॉर्म को भर सकते हैं। उसके जगह पे आप क्या-क्या लगा सकते हैं इसके लिए कोई भी हमारे पास प्रॉपर नोटिस नहीं है, जानकारी नहीं है, तो आपके साथ हम साझा करने में असमर्थ हैं। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे और आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा। जहाँ तक मेरी नॉलेज होगी वहाँ तक आपके साथ जानकारी जो है साझा करने की कोशिश करेंगे। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।